जनाब आज का वीडियो एक tutorial है वीडियो एडिटर का, और वीडियो एडिटर का नाम है CapCut. CapCut मोबाइल वाला नहीं बल्कि CapCut अब आ चुका है आपके laptop या कंप्यूटर में भी, ठीक है। आप लोगों ने उसे डाउनलोड कैसे करना है वो मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोगों ने CapCut को अपने laptop या कंप्यूटर में इस्तेमाल कैसे करना है। पूरे का पूरा complete tutorial बताऊंगा। आपने इंपोर्ट कैसे करनी है वीडियो, ट्रिम कैसे करने हैं, म्यूजिक कैसे लगाना है, फोटोज कैसे लगाने हैं, जो भी जी चाहता है आपका आप इसमें एडिट कर सकते हो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक जरूरी चीज़ आप लोगों ने यहाँ पे याद रखनी है। जब भी आप लोगों ने CapCut डॉट कॉम पे जाना है और ऑनलाइन जब भी आप लोग इसको इस्तेमाल करने लगते हो तो कोई भी वीडियो जब आप इंपोर्ट करते हो तो ये अपलोड होना शुरू हो जाती है CapCut वाले क्लाउड में, ठीक है। तो जो कि बहुत सारा टाइम लेती है आपका, बहुत सारा इंटरनेट खाती है आपका। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप लोगों ने वापस जाना है CapCut डॉट कॉम पे और, और आपने इसको डाउनलोड कर लेना है अपने laptop के लिए, ठीक है। laptop में जब डाउनलोड करेंगे इसका सेटअप आपके डाउनलोड्स में आ जाएगा और इसको डबल क्लिक करके आप इसको इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल कर लेंगे जब आप तो ये सारे का सारा सेटअप आपके laptop या कंप्यूटर में आ जाएगा। उसके बाद वाला जो tutorial है मैं आपको समझाने लगा हूँ, बताने लगा हूँ, हर एक चीज़ बताऊंगा। तो सुकून से समझ के वीडियो देखना है ताकि आपको हर एक चीज़ की समझ आ जाए। और अब यहाँ पे हम मज़ीद टाइम ज़ाया नहीं करते और आज का वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं। तो जनाब सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, CapCut को ओपन कर लेना है। ये रहा जनाब आपका CapCut, इस पर क्लिक कर लें तो ये ओपन हो जाएगा जिस तरह से बाकी सॉफ्टवेयर ओपन होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे फिर आपने इसको स्टार्ट क्रिएटिंग पे क्लिक कर लेना है और वही आपको लॉगिन वगैरह आपको करना है। अगर आपने लॉगिन नहीं किया तो लॉगिन लाजमी है क्योंकि आपकी वीडियो उस तरह से एक्सपोर्ट नहीं होगी, ठीक हो गया। उसके बाद जनाब आपने सबसे पहले क्या करना है, इंपोर्ट करनी है अपनी वीडियो जो भी आपने कोई एडिट करनी है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कुछ सैंपल वीडियोस लाई हैं जो आपको मैं एडिट करके दिखाऊंगा, जिसमें फोटोज़ भी हैं, पीएनजी भी है, म्यूजिक भी है, हर चीज़ है। तो सुकून से सारा वीडियो हम एडिट करना शुरू करते हैं। पहला क्लिप हमारा ये रहा, मैं इसको ले आता हूँ अपने प्रोजेक्ट में, ठीक है। ये हमारा प्रोजेक्ट बार हो गया, ठीक है। यहाँ पे हमारी वीडियो आ गई जिस तरह से थी वो। अब इसको जब मैं ड्रैग करता हूँ अपनी टाइमलाइन में, ये हिस्सा हमारा टाइमलाइन कहलाएगा, ठीक है। इसको टाइमलाइन पे लेके आऊंगा। अब यहाँ पे हम इसको ट्रिम कर सकते हैं, म्यूजिक ऐड कर सकते हैं, इसके ऊपर फोटोज ऐड करें, जो जी चाहता है, जो आप सोचते हैं वो आप यहाँ पे इसके साथ कर सकते हैं, ठीक है। ये टाइमलाइन सबसे पहली चीज़ आप इस पे क्लिप ले आते हैं तो आपको टाइमलाइन जूम इन करनी पड़ती है। आपको पता होगा कि अगर आपको वीडियो एडिटिंग आती है तो फ्रेम्स कितने ज़रूरी होते हैं, ठीक है, आपकी वीडियो में। अदरवाइज़ आप कंट्रोल प्रेस करें अपने कीबोर्ड पे और ये स्क्रॉल अप डाउन जब आप करते हैं तो ये आपकी timeline zoom in zoom out होना शुरू हो जाती है, ठीक है। ये आपका पहला फ्रेम, दूसरा, सत्तारवां फ्रेम, बीसवां फ्रेम, इस तरह से आपको शो होंगे, ठीक है। और ये देखें यहाँ पे मैं आपको सबसे पहली चीज़ बताता हूँ कि आपका ये जो वीडियो है इसके साथ ही ऑडियो भी आपका है। तो आपने ऑडियो इसका सेपरेट करने के लिए क्या करना है, ये अपनी इस क्लिप को राइट क्लिक करें और यहाँ से सेपरेट ऑडियो कर दें, ठीक है। इसकी शॉर्ट की भी लिखी हुई है कंट्रोल शिफ्ट एस। अदरवाइज अगर आपको शॉर्ट की याद नहीं रहती तो आप इस क्लिप के ऊपर क्लिक करें, राइट क्लिक करें और आप इसको सेपरेट पे क्लिक कर दें।
अब आप इसका ऑडियो डिलीट भी कर सकते हैं, वीडियो डिलीट भी कर सकते हैं। अगर आप इसे वापस लेके आना चाहते हैं, ये देखिए अनडन का बटन है, एक दफ़ा क्लिक करें, फिर दूसरी दफ़ा फिर क्लिक करें, आपकी वो चीज़ें वापस आ जाएंगी। और इसकी शॉर्ट की है control Z, control Z undone की शॉर्ट की है, ठीक है। मैं टाइमलाइन थोड़ी सी जूम इन कर लेता हूँ यहाँ पे। अब अगर आपको यहाँ से कुछ ट्रिम करना है, ठीक है, यहाँ पे तो बी प्रेस करेंगे जब आप अपने कीबोर्ड पे बी, तो आपके पास ये कट टूल आ जाएगा, ठीक है, जिससे आप अपनी वीडियो को स्प्लिट कर सकते हैं। मैं इसे स्प्लिट वाला बटन यहाँ पे दबाता हूँ और वापस ए प्रेस कर देता हूँ, जिससे क्या होगा कि ये मेरे पास टूल आ जाएगा जिससे सिलेक्शन टूल हम कहते हैं, ठीक है। सिलेक्शन टूल के लिए हम ए प्रेस करेंगे और स्प्लिट करने के लिए हम बी प्रेस करेंगे, ठीक है। ये हमारे पास टूल आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे शॉर्ट कीज नहीं याद रहती तो आप लोग क्या करोगे, आप ये शॉर्टकट के ऊपर यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये देखो जनाब, यहाँ पे आपको हर चीज की शॉर्ट कीज आपको मिल जाएंगी, ठीक है। ये आप लोग यहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। ये रहा शॉर्टकट, इसे क्लिक करें, ये आपके पास सारी की सारी शॉर्ट कीज आ गई। खैर वापस हम सिलेक्शन टूल सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। और ये देखें, अब अगर अपनी मेरी कोई भी गलती है तो मैं जूम इन करूंगा अपनी सबसे पहले टाइमलाइन को यहाँ पे जाके, और यहाँ पे मैं इसको स्प्लिट कर दूंगा, ठीक है। इसको फिर म्यूज़िक को भी साथ मुझे जो मेरा ऑडियो था इसको भी स्प्लिट करना पड़ेगा। और ये देखें, अगर इतनी बात मैंने कोई काटनी है यहाँ से तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, स्प्लिट का बटन दबाऊंगा, यहाँ पे भी मैं म्यूज़िक पे क्लिक करूँगा, स्प्लिट का बटन दबाऊंगा और इतना हिस्सा मैं सारा डिलीट कर दी। और यहाँ से मैं अपना ऑडियो इसके साथ बराबर ले आता हूँ, ठीक है। प्ले करके चेक करें।
ओके जी, पहला वीडियो एडिटर है।
ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप अपनी वीडियो की गलतियां निकाल सकते हैं। फ़र्ज़ करें यहाँ से मुझे पूरी की पूरी बात निकालनी है, मैं जूम इन कर लेता हूँ अपनी टाइमलाइन पे यहाँ से, तो इसको स्प्लिट करें, ठीक है। यहाँ पे भी स्प्लिट का बटन दबाएं, प्ले करें।
ये ज़बरदस्त किस्म का है, इसमें तकरीबन तकरीबन हर चीज़ आपको मिल जाती है। आप
हर चीज़ आपको मिल जाती है, ठीक है। यहाँ पे लाके ये देखें वेव्स इसकी नीचे जा रही हैं, तो हमेशा ध्यान रखा करें कि आपने कट कैसे करना है। तो ये वेव नीचे जा रही है, आपने इसको यहाँ पे स्प्लिट कर देना, ठीक है। ऑडियो का भी आप सिंपल इसी तरह से ही करें और ये हिस्सा है जो आपने डिलीट कर देना है। अब ये देखिए म्यूज़िक है जो आपका ऑडियो है ये खुद ब खुद पीछे नहीं आता, तो आपको इसको मैनुअली लेके आना पड़ेगा। प्ले करके check करें।
N video editor basic level पे है आपको N video
V N video edit, ठीक है। ये अब आपकी जो गलतियां आप जो वीडियो में करते हैं वो अब आपको क्लियर करना आ गई। अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ कि आपने अगर इसके नीचे को म्यूज़िक ऐड करना है, ठीक है, तो ये वापस इंपोर्ट में जाएं, ये नीचे रहा आपका म्यूज़िक, इसे क्लिक कर लें और ये ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें अपनी वीडियो के नीचे। और यहाँ पे हम अपने बैकग्राउंड म्यूज़िक सुन के चेक करते हैं।
खुद इस्तेमाल करता हूँ।
अब यहाँ पे हमें अपने बैकग्राउंड म्यूजिक का वॉल्यूम कम करना है, तो क्या करूँगा, अपने जो बैकग्राउंड म्यूजिक है मेरा इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए बेसिक है जो, ये यहाँ से मेरा वॉल्यूम मुझे यहाँ पे शो कर रहा है, फेड इन फेड आउट, यहाँ पे मेरे इफेक्ट्स भी शो कर रहा है। इफेक्ट्स में आपको आगे जाके समझाऊंगा क्या चीज़ है, फिल वक्त मैं आपको यहाँ से इसका वॉल्यूम कम करके देता हूँ, ठीक है। ये लें, ये best हैं अभी तक मुझे जो मिले हैं और आसान भी हैं, तो मैं चाहता हूं कि आपको भी पता। लेकिन मुझे कुछ ज़्यादा ही स्लो लग रहा है तो मैं इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूँ। बताने वाला हूँ अभी जो वीडियो एडिटर्स मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ और ये best हैं अभी तक। एक चीज़ यहाँ पे याद रखना है, आपने जब भी म्यूज़िक इसका अप एंड डाउन करना है, अपने इस म्यूज़िक को क्लिक करेंगे तो आपको ये ऑप्शन आएगा। ये ना हो कि आप अपने इस म्यूज़िक को क्लिक करके इसका ऑडियो नीचे कम करते हो तो आपको चाहिए इसका, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपने होश में रह के अपना ऑडियो कम या ज़्यादा करना है कि आप किसका ऑडियो कम या ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है। ये आपकी वोकल जो आपकी वीडियो की आवाज़ है, ये आपका म्यूज़िक है, ठीक है। तो आपने हमेशा म्यूज़िक पे क्लिक करना है और ये बेसिक है जो यहाँ से जाके इसका ऑडियो कम या ज़्यादा करना है। इसी तरह से आगे वाले म्यूज़िक का भी आपने यही करना है। म्यूज़िक जितना आपने यहाँ पे इसका कम किया था माइनस नाइनटीन, इसका भी इसको क्लिक करेंगे जब आप तो यहाँ से भी आप इसका माइनस नाइनटीन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक और तरीका भी आपको बताता हूँ, इसको डिलीट कर दें, ठीक है। बार बार आपको इसका वॉल्यूम ऊंचा नीचा नहीं करना पड़ेगा। अपने इसी म्यूजिक को कंट्रोल, ये देखिए राइट क्लिक करेंगे तो ये आपका कॉपी वाला ऑप्शन आ जाएगा। आप इसको कॉपी करें, यहाँ पे आगे आके आप यहाँ पे राइट क्लिक करें और इसको पेस्ट कर दें, ठीक है। आपका म्यूजिक यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा।
For Beginners, तो आपको क्या करना है, अगर आप बिल्कुल जीरो से शुरू कर रहे हैं तो आप वी एन वीडियो एडिटर से शुरू करें।
तो ये देखिए आपका म्यूजिक वही म्यूजिक था जो वो यहाँ से कॉपी पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसी तरह से ही आप इसकी कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं जिस तरह से भी आप इसे चाहते हैं, ठीक है। अब आपको अपनी वीडियो कट करना भी आ गई, इसके नीचे बैकग्राउंड म्यूजिक भी लगाना आ गया। यहाँ पे अब मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बताता हूँ, टेक्स्ट ऐड करना। ये देखें टेक्स्ट यहाँ पे है, इसको क्लिक करें, डिफॉल्ट टेक्स्ट है जो यहाँ पे बेहतरीन किस्म के टेक्स्ट हैं।
best हैं अभी तक।
यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें इसको, इतनी ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर है, हर चीज़ आपको बनी बनाई यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। यहाँ पे आप अपनी मर्जी से टेक्स्ट अपना सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, जो भी आपको चाहिए, या कोई भी आपको सिंपल टेक्स्ट चाहिए तब भी आप यहाँ पे आ सकते हैं, अदरवाइज आपको स्ट्रोक स्ट्रोक चाहिए तो तब भी आप आ सकते हैं, ठीक है। सिंपल यहाँ पे मैं करता हूँ, ये मैंने लिख दी सिंपल सी। अगर आपने इसका फॉन्ट चेंज करना है तो यहाँ पे आपको इस सॉफ्टवेयर में फॉन्ट्स भी बेशुमार सी इन्होंने दी हुई हैं, ठीक है। ये देखें, आ, ये देखें जनाब, मुझे ये ठीक लग रहा है, मैंने इसको यहाँ पे रख दिया शुरू में, और इसी तरह से आप अपना कोई भी टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ये देखें आप
की चीज़ ढूंढने में आपको
जहाँ पे आपको जितना भी टेक्स्ट चाहिए आप इसे ड्रैग कर दें पूरी वीडियो पे, जहाँ पे भी आपको चाहिए तो आप इसको ऐड कर सकते हैं।
लेकिन वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है।
अब आपकी एक सिंपल सी वीडियो एडिट होना शुरू हो गया, आपको कट लगाना भी आ गया, म्यूजिक लगाना भी आ गया, टेक्स्ट लगाना भी आ गया। अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे वाली तरफ। आगे वाली तरफ क्या है कि जनाब हमने एक कोई वीडियो भी ऐड करनी है इस वीडियोस में, कुछ फोटोज भी ऐड करनी है, कुछ पीएनजीज भी ऐड करनी है। फर्ज करें यहाँ पे मैं आपको एक पीएनजी ऐड करता हूँ जो कि मेरा लोगो है, ठीक है। मुझे पूरी वीडियो पे मेरा लोगो चाहिए तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इसको ड्रैग कर देता हूँ अपनी इस वीडियो पे, ठीक है। और इसका साइज़ सबसे पहले मैं छोटा करता हूँ। साइज़ कैसे छोटा करूँगा, ये जो मेरा लोगो है इसको मैं क्लिक करता हूँ, जब ये देखिए इस वीडियो के ऊपर जब मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखिए मुझे ऑप्शंस आ रहे हैं इसको पकड़ने के, ठीक है। मैं इसको पकड़ के यहाँ से छोटा कर देता हूँ साइज़ इसका।
ये भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर यहाँ से आप इसको क्लिक करेंगे तो ये आप इसकी ये देखें स्केलिंग एंड पोजीशन वगैरह आप सारा इसका पोजीशन चेंज कर सकते हैं, रोटेशन सारा कुछ आप इसकी हिला सकते हैं। यहाँ से आप मैनुअली भी आप इसको कर सकते हैं, माउस के साथ भी क्लिक करके आप इसको कर सकते हैं, या फिर आप इसको अपनी मर्ज़ी से जैसे भी चाहते हैं, ठीक है। हम इसको यहाँ पे रख देते हैं, इसको थोड़ा सा यहाँ से सीधा कर देते हैं माउस से पकड़ के और यहाँ पे कर देते हैं। अब हमने इसको पूरी वीडियो पे ड्रैग करना, पूरी वीडियो पे ड्रैग कैसे करेंगे, जूम आउट जाएंगे हम टाइमलाइन के, ठीक है, और यहाँ पे माउस को ला के इस तरफ ले आएंगे, इस तरफ खींच लेंगे और इस तरफ माउस लेके आएंगे बिल्कुल लोगों के एंड पे, और यहाँ से ड्रैग कर लेंगे हम जनाब यहाँ पे, ठीक है। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि CapCut एक प्रीमियर प्रो के लेवल की हर एक चीज़ यहाँ पे कवर कर रहा है। मैं कहूँगा कि उससे ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे आपको बनी बनाई चीज़ें मिल जाती हैं। और फिर यहाँ पे अब हम कोई मज़ीद इसके ऊपर अगर वीडियो भी ऐड करना चाहें तो ये देखें, फिर से हम इंपोर्ट पे जाते हैं और यहाँ से हम अपनी फ़र्ज़ करें ये वाली वीडियो ले आते हैं, ठीक है। ये देखें हम अपनी ये वीडियो ले आए, यहाँ पे जूम आउट करते हैं हम अपनी टाइमलाइन, जूम आउट, ठीक है,
रिकॉर्ड करनी है, ठीक है।
अगर मुझे फ़र्ज़ करें इस वीडियो का इतना ही पार्ट चाहिए तो मैं क्या करूँगा, इस वीडियो को क्लिक करूँगा, यहाँ से स्प्लिट करूँगा और अब प्ले करते हैं, ठीक है।
तेरे दिल में मेरी सांसों को पनाह मिल जाए, तेरे इश्क में मेरी जान फनाह हो जाए।
यहाँ पे किया मैंने, स्प्लिट किया, यह वाला हिस्सा आगे वाला मुझे नहीं चाहिए, पीछे वाला हिस्सा भी मुझे नहीं चाहिए, तो मैंने क्या किया, ये वाला हिस्सा है जो इसको यहाँ पे ले आया हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको इसके ऑडियो का भी एक फीचर बताता हूँ। ये देखें, ये जो मेरा वीडियो है इसको मैं क्लिक करता हूँ और इसके ऑडियो पे आता हूँ। ये देखें ऑडियो, यहाँ पे आप अपने ऑडियो पे एको भी लगा सकते हैं, ठीक है, रोबोट वाली साउंड लगा सकते हैं, लूफी वाली, जो भी आपका दिल करता है, ठीक है। मैं यहाँ पे एको पे क्लिक कर देता हूँ और आप प्ले करके चेक करते हैं।
मेरी सांसों को पनाह मिल जाए, तेरे इश्क में मेरी जान।
मुझे अच्छा नहीं लग रहा तो इसको मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल जेड, तो मैं इसको ये ट्राई करता हूँ।
तेरे दिल में मेरी सांसों को पनाह मिल जाए।
आपको यहाँ पे ऑडियो के भी बेशुमार से अच्छे अच्छे features मिल जाते हैं, ठीक है, आप उनको ऐड कर सकते हैं। और अगर यहाँ पे आपको इसी तरह से ही ऐड करना है कुछ और अपनी फ़ोटोज़ भी अगर ऐड करनी है, ठीक है, तो ये देखिए इंपोर्ट में जाएं, ये रही आपकी कोई तस्वीर, तो हम इसको डबल क्लिक कर लेते हैं या यहाँ पे ले आते हैं और यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं। जहाँ भी जितने भी हिस्से पे आपको ये तस्वीर चाहिए, या अगर आपको इसका साइज़ छोटा करना है तस्वीर के ऊपर क्लिक करें और यहाँ से पकड़ के आप इसको छोटा कर लें, यहाँ पर लगा लें, ठीक है। कोई भी तस्वीर आपने अगर ऐड करनी है, पीएनजी ऐड करनी है, या आपको ऐड करना आ गई, ठीक है। अब अगर इस पर कोई ट्रांजिशन ऐड करें तो ये देखिए इस वीडियो में मैं क्लिक करूंगा और यहाँ से यहाँ पे ये जो एनिमेशन है यहाँ पे आपको इसके ऑप्शंस मिल जाएंगे। ये जो जूम इन वाला ऑप्शन है मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो ये देखें किस तरह से तस्वीर हमारे पास क्लिक होके आ रही है।
इंतहाई इंतहाई
इसकी ड्यूरेशन भी मैं यहाँ से बढ़ा सकता हूँ।
इंतहाई आसान है अगर आप उन्हें समझ
अगर आपने इसको आउट वाली ट्रांजिशन लगानी है तो ये देखिए इन था, अब आपने लगाना है आउट वाली, तो आउट वाली भी इस तरह से ही जो मर्जी लगाएं, ये देखें, या ये वाली लगा लें, जूम इन लगा लें, और इसकी ड्यूरेशन है जो आप इसको बढ़ा लें।
बिल्कुल कुछ बिल्कुल कुछ।
कम ज़्यादा कर रहे हैं, जैसे मर्जी जो भी आपका दिल करता है यहाँ पे, ठीक है।
हर चीज़
अब आपको ट्रांजिशंस लगाना भी आ गई, सेम की सेम चीज़ आप नीचे वाली वीडियो के साथ भी कर सकते हैं। वीडियो, ऑडियो, स्पीड, एनिमेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी, जूम इन जूम आउट में हर चीज़ आपको यहाँ पे ट्रांजिशंस आपको मिल जाएंगी। ये वाली ट्रांजिशंस भी आप यूज़ कर सकते हैं, ये वाली भी एनिमेशंस आप लोग इसमें यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आती है बारी कलर ग्रेडिंग की। आप सिंपल ये जाएँ एडजस्ट में और ये पूरी की पूरी लट इसके ऊपर वीडियो के ऊपर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें। ये जहाँ पे भी आपको कलर्स अपने चाहिए। फ़र्ज़ करें जब मैं अपनी एडजस्टमेंट लेयर लेके आता हूँ और फिर मैं अपनी इस एडजस्टमेंट लेयर को क्लिक करता हूँ तो ये देखिए बेसिक में, ये देखिए मैं अपने इसको कलर यहाँ से सैचुरेशन बढ़ाऊँ, मैं इसका कंट्रास्ट कम करूँ, मैं इसके शेडोज़ ज़्यादा करूँ कम करूँ, मेरे पे डिपेंड है, शार्पनेस इसकी ज़्यादा करूँ कम करूँ, हर चीज़ यहाँ पे मुझे मिल जाएगी कलर ग्रेडिंग से रिलेटेड जो भी कुछ आप इसके करना चाहते हैं। कलर ग्रेडिंग में आपके पास बेशुमार से features आपको मिल जाएंगे, ठीक है। मिसाल के तौर पे यहाँ पे मैं आपको एच एस एल वाला समझा देता हूँ। ये एक लंबा टॉपिक है, मैं कोशिश करूँगा कि एक कलर ग्रेडिंग पे एक अलग वीडियो बनाऊँ, लेकिन फिल वक्त आपको समझा देता हूँ कि आपने सैचुरेशन किस कलर की ज़्यादा बढ़ानी है, कम करनी है, किसी एक कलर की आपने सैचुरेशन या लाइट कम ज़्यादा करनी है तो आप इस, इसके साथ ऐसा कर सकते हैं। ये देखें मैंने इस कलर को बिल्कुल ज़ीरो कर दिया यहाँ पे जो मेरे पास यहाँ पे था। तो इस तरह से आप कलर ग्रेडिंग में भी एडजस्टमेंट लेयर जहाँ पे अभी आपकी होगी वहाँ तक आपके सारे एडजस्ट हो जाएंगे। अगर आपने इसको सारी वीडियो पे ड्रैग करना है या जहाँ पे भी आप चाहते हैं तो आप इसको कर सकते हैं, ठीक है, या नहीं करना चाहते जो कुछ भी आप। उसके बाद फिल्टर्स बने बनाए मिल जाते हैं आपको, आप इसे क्लिक करें, ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें अपनी उस वीडियो के ऊपर, अपनी क्लिप के ऊपर, ये देखें, ठीक है। बने बनाए से आपके पास लट्स हैं, जो मर्जी इस्तेमाल करें। उसके बाद इफ़ेक्ट्स तो आपको पता ही है कि आपने कितना यूज़ करना है कितना नहीं। अगर ये मोबाइल पे CapCut आप यूज़ करते हैं तो आपको पता ही होगा कि इफ़ेक्ट्स आपको कितने ज़बरदस्त किस्म के यहाँ पे मिलते हैं। बस ड्रैग एंड ड्रॉप करें तो ये देखें इफेक्ट लग गया आपका, ठीक है।
अच्छे अच्छे वीडियो एडिटर्स हैं
इसी तरह से ये अगर आपने ये वाला अप्लाई करना है, ड्रैग एंड ड्रॉप करें, जितनी ड्यूरेशन पे आपको चाहिए उतना आपको मिल जाएगा, ठीक है।
आ चुके हैं, हो चुका है उसका सबको पता है, लेकिन तीन
ये देखें इसी तरह से ही बेशुमार है, आप यहाँ से ढूंढ सकते हैं, इतने ज़्यादा इतने ज़्यादा कि अगर आज मैं वीडियो बनाने बैठा तो ये ख़त्म ही नहीं होगा वीडियो। तो ये सारे के सारे इफेक्ट्स चेक करना, आपका कौन सा काम आएगा वो आपको बेहतर पता है। यहाँ से आपने ये चीज़ यूज़ करनी है, ग्लिच यूज़ करना है, या जो कुछ भी आप इसको यूज़ करना चाहते हैं ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है।
आते हैं।
ये सारी वीडियो होने के बाद ये रहा आपका एक्सपोर्ट बटन। एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे जब आप, तो अपनी फाइल को नाम दे दें। मैंने अपनी वीडियो का टाइटल दे दिया, यहाँ से एक्सपोर्ट मैंने लोकेशन दे दी, जो भी आप चाहते हैं आपके कंप्यूटर में डेस्कटॉप है जहाँ पे भी आपने देना है, ठीक है। रेजोल्यूशन आपने इसकी टेन एटी पी ही रखनी है, ठीक है, ज़्यादा हाई नहीं जाना, आपके लिए इतना काफ़ी है। फ्रेम्स आपने बस यही जो बाकी हैं चीज़ें सेम आपने कर लेनी है और इसको एक्सपोर्ट बटन दबा देना और ये एक्सपोर्ट होके वीडियो आपकी उसी जगह पे आ जाएगी। इससे मुतल्लिक अगर आपको कोई सवाल पूछना हो या कोई भी चीज़ समझ नहीं आई तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हो कोई भी सवाल, या फॉलो भी कर सकते हो अगर आप लोग करना चाहते हो इंस्टाग्राम पे तो। तो बस यही है, जाने से पहले यही कहूँगा हमेशा की तरह वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक और सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस कर दें। वीडियो ज़्यादा पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। तखलिया।